चलिए भी आगे के MCQ हम कर लेते हैं बहुत ही बेस्ट PDF है TCS के सारे पुराने question है आपका कोई भी exam हो computer का state level का हो हर्याना CET उसका extra slave सब कुछ minus में दिया हो with MCQ दिये हुए है ठीक है तो आप ले सकते हैं book description में सारी चीज़ों के link दियो है windows explorer is a driver browser network database and file manager it's a file manager so window explorer is a file manager which of the window explorer is a file manager which are the following user tunneling protocols to securely send private network data over the network so VPN सभी को पता ही होगा what is red hat red hat is firmware malware antivirus application software so what is red hat it is an open source operating system it is not a malware it's not a firmware सब पढ़ेंगे हम यह virus वाले चैप्टर में सब दिया हुए स्पीडियों में यूजरी इंस्टोलेशन फाइल से वन एवन एक्स्टेंशन यह भी इसी है सब computer से related जितनी daily life में चीज़ें हम करते हैं dot exe the individual dots that from the image on a monitor are called pixels से सभी को पता है that refers to the unauthorized coping and distribution of software software piracy टेक है उसके बाद एक एडवर कंप्यूटर बिलोंग स्टू इंपोर्टेंट क्वेस्टन है जनवेशन के ओपर जरूर करिएगा एक्जाम में डिरेक्ली पूछ लेंगे कि कौन सी मेमरी यूज करते हैं और जो कौन से उसमें इस पूछ लेते हैं उनका टाइम पिरेट कितना है एक्जामपल भी पूछ लेते हैं तो फस्ट जनरेशन का या एडवेक पोप स्टेंट्स पोस्टोफिस प्रोड़ों इस यूज फोर दे केवल और ओफ तो वाइब इस ग्रेटे दन टीवी ग्रेट दनजी बीज़ेट नेम बी एंड टन किलो वाइट इस सब का वो दिया हुआ है चार्ट में देख लें आप ठीक है कि कितने अम्ब कितने केबी का होता है उसके बाद कि हाव मैनी बिट्स इनमेक एड्रस कितने बिट्स म령च होती है मैं मैं इदरस में तो ट्रम इंट एड बिकorable मडिफायर की इस कंट्रोल की कंट्रोल की स्कॉल्ड था आप को कै्प सुर्ट लोग ठीप क्या है आपकी टॉगल गलत्य horrible जिसमें आपका सुच्छ हो ठीकि है जैसे ओन ओफ इस कफ स् updated स्काब्स में सो स्विच होती है बेसिकली दो चीजों के बीच में जब कोई चीज फंक्शन इन ओएसाई मोडल राउटर यूज इन विच लेयर इट्स नेटवर्क लेयर में यूज यह बहुत काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है मैंने करवाया है समी कंडॉक्टर और यह जो हार्ड डिस्क वगएरा फ्लोपी डिसकी टाइप मैंने करवाया इसका अंसर हो गया है इन एक्सल की बात हो रही है इसका मतलब क्या है आपकी कम है ठीक है जो लोग एक्सल यूज करते हैं को भली बात यह सब चीजें पता है ठीक आप करके भी देख लेना आप काफी बिग डाटा मालों बड़ा नंबर है कोई ठीक है जसे 99999 एक एक्सल के एक सैल में टाइप करके देखना अगर वो सेल छोटी है तो आपको यह हाइफन से दिखने लग ज पूसरको यह संपर ग्रिकल उसर इंटर ओड़ा हैस भी ट्रीटि बात कर लेना इसका आपके दिखनेच एक्स जनेच ने कुटस्स एक्स लेग बिग चिब टो बच्म्ई एक्का ने टो एक्सा है जिस ट्रीट इस पर जो डिंग उसे का इसका एपके देखनेछ फिर्ट पर computer is VLSI microprocessor based which function key is used for opening help f1 f5 is used for the refresh सारे के function भी दियो है मेरे PDF में सब के दिया F1 से F7 तक के की के in which field of computing what does VGA stand for video graphics array in the field of computing what does the NEX stands for so NEX का जो मतलब होता है बेसिकली होता है electronic numerical integrator and computer what is the full form of PROM programmable read only memory what is the full form of UR uniform resource locator सारे full form ही है what is the full form of warm warm की full form है write once read many at ll stands for high level language उसके बादे के 27th which function की displays the print purview window in Microsoft control plus f2 print purview निकालता है ठीक है control plus f2 print purview not print print करने की command control plus P होती है which of the following is used to receive and send computer files over the telephone lines so answer is modem which of the following is an input device of the computer answer is scanner scanner input device and output device मैंने आपको औरड़ी काफी बार बता चुका हूँ एक बार बता देता हूं दुवारा से यह देख लीजी आपके जो input and output device से mouse keyboard webcam touchscreen इसकी मदद से हम कंप्यूटर में क्या करते हैं कुछ input डालते हैं कुछ बी जैसे keyboard में कुछ भी प्रेस किया नाम प्रेस किया नाम के बटन डाल दिया ने मीं तो वह का हो गया जहां पर कुछ डिजर्ड डिस्प्ले हो प्लोटर हो गया प्लोटर में ग्राफ दिखते हैं आपको हैंड सेट में अवाज अवास सुनते हो बैसे कोई चीज़ डिस्प्ले हो रही है कुछ चीज़ हमें information मिल रही है से, our adapter में हमको वीडियं को वीडियो दिख रही है वो प्रिंटर में आपको प्रिंट कराण अखर हल रही है इंपुट में कुछ ब히 computer में में कची से में हो सकती है वह से वेब कैम है इंपूट ही है क्यों बार क neurolog को दे रहा है वो वीडियो बनाके दे रहा है न कंप्यूटर के अंदर जा रहा है वो ठीक है so printer हो गया speaker हो गया monitor हो गया यह सब क्या है आपके output device है next one is true trackball is which of the following device trackball is input device how many function keys are present in the standard pc keyboard is 12 function key use होती है होती है sorry present window explorer is a file मैं इसे तुबार रपीट हो गया यह next देखेगा MSI stands for its medium scale integrated circuit the capacity of 3.5 inch floppy disk is यह भी question मैंने करवाया है important है काफी इस तरीके का देखें PDF बहुत जदा effective directly exam oriented आपके question बनेंगे 1.44 MB when stands for its wide area network MICR stands for magnetic in character reader and EB CDIC stands for extended binary coded decimal interchange code उसके बादेखें which of the following is a part of central processing unit so answer is यह तो आपके input and out device है mouse होगा keyboard होगा printer होगा printer is output device keyboard mouse these are all input device and arithmetic and logic unit is a part of central processing unit CPU के वैसे में लिए तीन पार्ट होते हैं ALU control unit प्लस जो memory unit होता है इसके अंदर registers वगेरा होते हैं cat stands for computer aided design junk email is called spam उसके वादेखें hackers hackers क्या करते हैं basically break into the break into का मतलब क्या होता है break into को तोड़ना नहीं होता है break into the forcefully without any without किसी permission के किसी जैसे चोर होते हैं किसी घर में गुज़ जाते हैं तो उसको break into यह idiom and face है एक तरीके का प्रोवर्ब है वह है यह इन्टू ठीक है फ्रेजल वर्प्स हैं the computers आउसके बाद 30 लास्ट करते हैं आज की वीडियो में क्लाइंट सर्वर सिस्टम कोंसी टाइप के कंप्यूटर को हम क्लाइंट कंप्यूटर कहा जाते हैं वह इसको अपने फोन में पढ़ लीजिए अपको अच्छी लगेगी तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद